सो भाई लोग, आज टीवी पे चल रही है मेरी favourite movie Lucky the Racer, one of the best and मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन यार बंदा वो छोड़ के आपके लिए ट्यूटोरियल बना रहा है यार, डेडिकेशन देख रहे हो बंदे की। सो नमस्कार देवी और सज्जनों, यार आज हम क्रिएट करने वाले फ्री फायर का thumbnail जो कि बहुत ज़्यादा औसम होने वाला है। और आप देख सकते हैं अगर इसको फॉलो कर लेते हो इस वाले ट्यूटोरियल को तो आप इस तरह के काफ़ी सारे क्रिएट कर सकते हो एंड वो भी बहुत ही आसानी स्टेप से है। भाई फॉलो से याद है, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, वहाँ पर भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया एंड एट हंड्रेड फॉलोअर कर दिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर दे। सो गाइज यहाँ पर आपको सबसे पहले लिख देना है अपने चैनल का नाम, pixellab को ओपन करना है, यहाँ पर आपको चैनल का नाम लिख देना है या फिर आपको जो भी कुछ लिखना है वो यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। मेन हेडलाइन के लिए जो टेक्स्ट रहेंगे, लाइक का कोई भी अगर वर्ड रहेगा तो वो अभी नहीं लिखना, बस यहाँ पर आपको छोटी छोटी जो लाइन्स होती है वो आपको लिख देना है। लाइक चैनल का नेम रहेगा या फिर लाइव मतलब मिलन इज़ लाइव या फिर कुछ भी जो भी आपके चैनल से रिलेटेड हो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर लिख देनी है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर डब्ल्यू जीरो थ्री करके एक फॉन्ट मिल जाएगा जो कि वो पर जियोम ग्राफिक करके है, ठीक है। तो इसको आपको ले लेना है एंड इसको आपको हाई एंड सेटिंग के अंदर आपको एक्सपोर्ट करना है एंड ट्रांसपेरेंट आपको बैकग्राउंड कर लेना है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर जाना है एंड सेव वाले ऑप्शन के अंदर जाकर सेव इमेज कर देना है, डायमेंशन रख देना है अल्ट्रा, ताकि काफ़ी तगड़ी क्वालिटी के अंदर ये एक्सपोर्ट हो जाए, ठीक है। तो जैसे ही एक्सपोर्ट हो जाए उसके बाद डबल टैप करना है एंड यहाँ पर आपको मेन अपना जो भी वर्ड लिख देना है, लाइक बुया चिन्ह, मतलब अगर आप समझ लो कि भाई मतलब पबजी का क्रिएट कर रहे हो, ठीक है, तो चिकन डिनर या फिर जो भी लिखना है आपको लिख सकते हो, ठीक है। बस आपको अपने यहाँ पर जो फ़ॉन्ट रहेंगे ना वो बदलने पड़ेंगे एंड फ़ॉन्ट आपको यहाँ पर लिख देना है इवोग्रा, तो वो फ़ॉन्ट भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो पैक के अंदर मैं प्रोवाइड कर दूंगा और ये इजीली आपको अवेलेबल भी है और प्लेटफॉर्म के ऊपर, ठीक है। तो इसको यहाँ पर मैंने जो इटालिक वाला वर्जन था ना वही यहाँ पर लिया है, तो आपको ये याद रखना है। एंड उसके बाद इसको यहाँ पर बड़ा कर देना है and save as a image कर देना है, आपको इसको भी अल्ट्रा सेटिंग के साथ एक्सपोर्ट कर लेना है, ठीक है। एंड उसके बाद गाइज आपको इसको ओपन कर लेना है pscc को, ठीक है। तो गाइज pscc ओपन करने के बाद यहाँ पर nineteen twenty by ten eighty P वाला रेशियो चूज़ कर लेना है एंड इसको चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पर एक देख सकते हो पूरा कैनवास देखने को मिल जाता है। तो पैक के अंदर से आपको एक इमेज देखने को मिल जाएगी, बेसिकली ये बैकग्राउंड इमेज होगी, ठीक है। तो इस तरह की आपको एक बैकग्राउंड जिसके अंदर मैंने पूरा कलर ग्रेडिंग करके रखा है। तो देखो गाइस यहाँ पर मैं कलर ग्रेडिंग यहाँ अभी यार एक काम करते हैं, मैं आपको कलर ग्रेडिंग भी करके दिखाता हूँ, वरना आप बाद में बोलोगे कि भाई कहाँ कलर ग्रेडिंग तूने करके नहीं दिखाई, ठीक है। और यहाँ पर डायरेक्टली हमें पैक दिखा दिया तो यार पूरा ट्यूटोरियल नहीं दिया, पूरी चीज़ें सिखाई नहीं, तो मैं आपको सिखा देता हूँ। अगर आप लोगों को नहीं सीखना तो थोड़ा सा स्किप कर लेना ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। अदरवाइज़ मैं यहाँ पर उसको इमेज को यहाँ पर पिक करके भी दिखा देता हूँ भाई किस तरह से बैकग्राउंड कलर ग्रेड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर से ये वाली इमेज थी, ठीक है। अब इस वाले इमेज को मैंने यहाँ पर बैकग्राउंड सेट करा था। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है गाइस यहाँ पर आपको इसकी कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन मिलेगा, इसको ब्लैक एंड वाइट कर देना है। अब ब्लैक एंड वाइट करने के बाद आपको यहाँ पर कलर बैलेंस करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको मुझे थोड़ी सी हल्की सी यहाँ पर ब्लू वाली फिनिशिंग देनी है, तो इन दोनों को मैं एकदम माइनस हंड्रेड कर दूंगा एंड ब्लू को मुझे रखना है बहुत ही ज़्यादा कम, लाइक माइनस नाइन्टी टू के आसपास रख देना है, ठीक है।
92 93 के आसपास आप देख सकते हो हल्की सी एक ब्लू यहाँ पर कंप्लीटली ब्लैक एंड वाइट नहीं, एकदम हल्का सा ब्लू देखने को मिल रहा है। उसके बाद आपको एफएक्स में जाना है, यहाँ पर टिंट में जाना है गाइस। टिंट में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जाने के बाद आपको एक हल्का सा ब्लू यहाँ पर से चूज़ कर लेना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है ह्यू की एंड सारी सेटिंग्स, तो आप उस सेटिंग को फॉलो कर लेना है एंड फॉलो करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कंप्लीटली आपका आ चुका है, ठीक है। एंड then उसके बाद आपको इसको बड़ा कर देना है। बस यहाँ पर जो आपको एज ए बैकग्राउंड पैराशूट वाला एंड बहुत ही यहाँ पर एक पहाड़ी के ऊपर है हम वो, उसी को यहाँ पर से आपको लेना है एंड एक हल्का सा यहाँ पर रोबोटिक्स पूरा यहाँ पर स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, तो उसको रहने देना है, थोड़ा सा यहाँ पर दिखना चाहिए बस, बाकी सारी चीज़ें आपको एकदम कंप्लीट बैकग्राउंड देखने को मिल जाता है। उसके बाद जैसे ही गाइस आप यहाँ पर अपना इंपोर्ट करोगे मेन कैरेक्टर, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर से अपना मेन कैरेक्टर को यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया क्योंकि मैं यहाँ पर फ्री फायर का क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आप फोर्टनाइट का, वेलोरेंट का और अपना पबजी का क्रिएट कर रहे हो तो आप पबजी का कैरेक्टर कहीं पर से गूगल में भी सर्च कर लेना, आपको ईजिली मिल जाएगा पीएनजी, ठीक है। उसको सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको टेक्स्ट देखने को मिल जाता है, तो टेक्स्ट को यहाँ पर इंपोर्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इसको दोनों को सेपरेट लेयर के अंदर ही क्रिएट करना है। तो सबसे पहले सिलेक्शन करो, सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पर जाओ एंड इसको लेयर फ्रॉम सिलेक्शन कर लो। उसके बाद यहाँ पर मेन लेयर में जाके इसको क्लियर कर दो ताकि वहाँ से वो हट जाए एंड आप देख सकते हो दोनों यहाँ पर कंप्लीटली आ चुके हैं। अब आपको याद रखना है जो लेयर ऊपर हो उसे ऊपर ही रखना टेक्स्ट एंड जो नीचे हो उसको नीचे कर देना ताकि बाद में ज़्यादातर कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ एंड यहाँ पर हमारे जो मेन टेक्स्ट रहते हैं लाइक thumbnail वाले, उसको भी हम इंपोर्ट कर लेते हैं। इंपोर्ट करने के बाद आपको इसको थोड़े से साइज एडजस्टमेंट करने हैं, लाइक कितना ज़्यादा यहाँ पर सूट होगा उसके हिसाब से आपको कर देने हैं एंड उसको आपको कलर ग्रेडिंग देनी है। कलर ग्रेडिंग के लिए आपको यहाँ पर कोड दिख रहे हैं, तो यहाँ पर आपको देखने लेने हैं, यहाँ पर ये वाले सारे कोड्स हैं, ठीक है, दोनों के, तो इसको फॉलो कर लेना एंड अदरवाइज आप यहाँ पर पॉज करके यहाँ पर कॉपी भी कर सकते हो, ठीक है। तो इतना कर लेने के बाद आपको यहाँ पर एफएक्स में चले जाना है, यहाँ पर ड्रॉप शेडो में जाना है। ड्रॉप शेडो में आपको कलर चूज़ करना है सबसे ऊपर वाला, यहाँ पर कलर पिकर को यहाँ पर से पिक कर लेना है एंड ऊपर वाला यहाँ पर से आपको देखने को मिल रहा है उसको चूज़ करना है। ब्लर को कर देना है बिल्कुल कम एंड डिस्टेंस को आपको सेम जैसा है वैसे ही रहने देना है, ठीक है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाने के बाद इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना कि भाई अपने हिसाब से कहाँ पर ये सेट बैठ रहा है वहाँ पर आपको सेट कर देना है। तो मैं इसको फटाफट से सेट कर देता हूँ गाइस। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने ट्वेल्व हंड्रेड करा तो ये ज़्यादा ही बढ़ चुका है, तो ऑलमोस्ट समझ लो कि भाई टेन ट्वेंटी या फिर उसके आसपास रखना है, ठीक है। बाकी आपके कैरेक्टर के मुताबिक रखना भाई कितनी जगह आपको मिलती है उसी हिसाब से रखना। और मेरे वाले यहाँ पर पूरी चीज़ें फॉलो कर रहे हो तो आप मेरे वाली सेटिंग भी फॉलो कर सकते हो डेफिनेटली, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने टेन ट्वेंटी यहाँ पर कर दी इसकी विड्थ एंड ये ऑलमोस्ट यहाँ पर सेट हो चुकी है गाइस, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको जो भी यहाँ पर रेडियस रहती है ना कॉर्नर की, इसको कर देना है बंद। बंद करने के बाद इसको क्या करना है, सिलेक्शन कर लेना है गाइस। तो मैं यहाँ से सिलेक्शन कर लेता हूँ पहले।
सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने सिलेक्शन भी कर दी है कंप्लीट, ऑलमोस्ट डन। अब इसको मैं ट्रांसफॉर्म में जाऊँगा यहाँ पर, ठीक है। ट्रांसफॉर्म में जाने के बाद क्या करना है, मुझे इसको हल्का सा यहाँ पर टिल्ट करना है, ऊपर वाले में जाना है, टेन यहाँ पर लिख देना है। एंड उसके बाद आप देख सकते हो इसको मुझे यहाँ पर कम्प्लीटली सेट करना है ऊपर नीचे, एंड जो लेफ्ट एंड राइट है वो सारी पेडिंग सही से बैठ जाए उस हिसाब से आपको ऊपर नीचे करके एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट मतलब जैसे एडजस्ट हो जाता है ना उसके बाद यहाँ पर इसको ओके कर देना है, ठीक है। और इसको यहाँ पर आपको कर देना है ब्लैक, तो शायद मैंने गलती से वही लेयर पर कर दिया, तो मैं इसको बैक कर देता हूँ। नीचे एक एम्प्टी लेयर क्रिएट कर लेना है एंड वहाँ पर आपको कर देना है ब्लैक, ठीक है। तो यहाँ पर से मैंने ब्लैक कर दिया, तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये सेट हो चुका है। अब सारी चीज़ों को हम कैरेक्टर के पीछे डालेंगे, लेकिन वो सारी चीज़ें बाद में करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर इतना कर लेने के बाद आपको क्या करना है, आप इसी का डुप्लीकेट लेयर क्रिएट कर सकते हो एंड उसी को आप यहाँ पर ऊपर भी रख सकते हो। लेकिन यार ये चीज़ें थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, अगर आप इसमें थोड़ी बहुत यार आपको दिक्कत नहीं होती तो ये आप करो, अदरवाइज़ आप क्या करो गाइज, डायरेक्टली न्यू ही सिलेक्शन क्रिएट कर लो, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आपको इसको कर देना है फाइव हंड्रेड। फाइव हंड्रेड करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर आ जाता है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर आपको इसको सेट कर देना है। सेट करने के बाद आपको क्या करना है, इसको भी यहाँ पर सेम बैकग्राउंड देना है, तो मैं इसको भी बैकग्राउंड दे लेता हूँ। एंड अगर आप बैकग्राउंड ना दे सको तो कोई टेंशन नहीं है, आपको क्या करना है, वापस से सिलेक्शन कर लेनी है, वरना दिक्कत क्या होगी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको आप रैंडमली वही वाली अगर डुप्लीकेट कर लेते हो एंड यहाँ पर रखते हो तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिक्कत होने वाली है, ठीक है। यहाँ पर देख लो गाइस, जैसे मैं इसको यहाँ पर डाउन करूँगा ना तो इसकी पेडिंग भी चेंज हो जाएगी, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर ऊपर की तरफ जो पेडिंग होती है वो मतलब एकदम टिल्ट वाला इफेक्ट, वो टिल्ट वाला इफेक्ट भी ख़राब होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर से डिलीट ही मारो मैं तो बोलता हूँ। एंड यहाँ पर जाने के बाद एक न्यू ही सिलेक्शन क्रिएट करो, लाइक डायरेक्टली यहाँ पर से स्क्वायर यहाँ पर सिलेक्ट कर लो। एंड सिलेक्ट करने के बाद क्या करना है गाइस, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना है गाइस। सिलेक्ट करने के बाद आपको वापस से ट्रांसफॉर्म में जाना है। ट्रांसफॉर्म में जाने के बाद टेन ही आपको टिल्ट देनी है, और वो भी अपर टिल्ट, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो आपको दिख रही है अपर टिल्ट होती है, नीचे वाली आपको लोअर टिल्ट देखने को मिल जाती है। तो इसको यहाँ पर कर देना है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कंप्लीटली सेट हो जा रहा है। बस इसको आपको कलर यहाँ से चूज़ करना है, आपको यहाँ पर जाना है एंड यहाँ पर आपका जो भी कैरेक्टर रहता है ना उसकी जो मेन हाईलाइट जो भी कलर होता है ना उसी को चूज़ कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये ब्राउन है, तो हम यहाँ से ब्राउन चूज़ कर रहे हैं। एंड ब्राउन चूज़ करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कंप्लीटली सेट हो जा रहा है। अब आप चाहे तो इसी का डुप्लीकेट करके नीचे भी रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर नीचे वाले टेक्स्ट की विड्थ भी हम 500 ही रखने वाले हैं, तो सारी चीज़ें सेम होने वाली है। तो इसको मैं फटाफट से क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीटली हमारे टेक्स्ट आ चुके हैं। उसके बाद आपको सारी चीज़ों को मर्ज कर देना है, ठीक है। सारी चीज़ों को मर्ज कर देने के बाद आपको यहाँ पर एक पूरी कंप्लीट एक मिल जाएगी टेक्स्ट की पूरी सिलेक्शन वाली चीज़ें। अगर आप उसको सिलेक्ट करके जितना मर्जी अपने हिसाब से इसकी हाइट विड्थ सेट कर सकते हो।
और अब आपको क्या करना है, इसका डुप्लीकेट लेयर क्रिएट करना है एंड ये वाले लेयर को आपको नीचे लेकर जाना है, ठीक है। लेकिन इसको पहले ओवरले कर देना है। ओवरले करने के बाद आपको क्या करना है, इसको कर देना है ट्रांसफॉर्म। अब ट्रांसफॉर्म करोगे तो कितना करना है, पहले यहाँ पर इसकी हाइट रख दो टेन एटी पी ताकि एकदम परफेक्टली सेट हो जाए। एंड उसके बाद आप देख सकते हो ये धीज वाला टेक्स्ट जो ऊपर की तरफ दिख रहा है ना, वही आपको रखना है। मतलब इतनी आप समझ लेना कि ऊपर वाले की हाइट होनी चाहिए। एंड इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा फेड वाला ऑप्शन, ठीक है। तो फेड वाले ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर थर्ड वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको लेना है एंड हल्का सा यहाँ पर लेफ्ट की तरफ आपको स्वाइप कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये कंप्लीटली टेक्स्ट वाली पूरी वाइब आ चुकी है। एंड इसको आपको यहाँ पर नीचे मतलब कैरेक्टर के नीचे कर देना है एंड यहाँ पर एक एम्प्टी लेयर ले लेना है एंड इस वाले एम्प्टी लेयर को आपको फिल करना है ब्लैक कलर के साथ, ठीक है। ब्लैक कलर के साथ फिल कर दो एंड इसको आपको ओपेसिटी कर देनी है फोर्टी मतलब फिफ्टी फोर कर दो, ठीक है। फिफ्टी फोर यहाँ पर रख दो तो देख सकते हो पूरी मतलब पीछे की तरफ यहाँ पर सिनेमेटिक लुक आ चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पर जाना है एंड यहाँ पर एक फ़ोटो लेयर लेनी है जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप कोई भी मतलब छोटे छोटे टेम्पलेट अगर आपके पास पड़े हुए हैं तो इसको आप यहाँ पर रख सकते हो। एंड गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको कंफर्म एक बहुत ही अच्छा लुक मिल जाता है, एक ब्रांडिंग मिल जाती है ऊपर की तरफ कि भाई बुया लिखा हुआ है तो ये फ्री फायर का ही होगा। अगर आप वहाँ पर विनर विनर चिकन डिनर वाली पूरी पीएनजी डाल देते हो तो पता चल जाता है कि भाई पबजी वाला, या फिर आप पबजी फ्री फायर जो भी गेम खेल रहे हो उसका लोगो भी वहाँ पर रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक फाइनल चीज़ जो इंपोर्ट करनी रहेगी वो है एक थोड़े से यहाँ पर ब्रश वाली यहाँ पर चीज़ें, तो मैं दिखा देता हूँ। ये यहाँ पर आपको एक छोटा सा हल्का सा यहाँ पर एक ब्रश देखने को मिल जाता है, इसको यहाँ पर इंपोर्ट करोगे तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा औसम लगता है, तो मैंने इसको डाल दिया। अगर आप चाहो तो इसको यहाँ पर से कॉपी करके और भी जगह पे डाल सकते हो। तो बस इसको सेव कर लेते गाइस। एंड आई होप कि भाई ये वाली thumbnail tutorial आपको पसंद आई होगी। बस आपको लोगो एंड बैनर के पूरे टेक्स्ट चेंज कर देने एंड आपको हर तरह की चीज़ें देखने को मिल जाती हैं एंड ईजिली आप इसको यूज़ कर पाओगे अलग अलग टेम्पलेट की तरह, ठीक है। अगर इस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए guys till then bye bye.
Yeah, yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo.